दस फीट के गड़े में गिरा तीन साल का मासूम पुलीस ने रिस्क्यू कर बच्चे को बचाया खबर हमीरपुर जनपत की कोटवाली सुमेरपुर कजबा से है जहां निर्माराधीन मकान के पिलर में मासूम बच्चा गिर जाने से शेत्र में हड़कम्त मच गया और एक घंटे तक गड़े में मासूम फसा रहा वहीं सूचना पर स्थानिया पुलीस ने पहुचकर रिस्क् निकाल लिया गया आपको बता दे पूरा मामला हमीरपुर जनपत के थाना सुमेरपुर का है जहां शनिवार देर रात तीन साल का मासूम बच्चा दस फीट गहरे गड़े में गिर गया था जिसे पुलीस ने कड़ी मशक्त के बाद एक घंटे में बच्चे को सकुषल निक में रखा है आपको बताते चले की ग्राम चान ठोक के रहने वाले मनोज श्रीवास का तीन वर्शिय बेटा खेलते खेलते अचानत दस फीट गहरे गड़े में गिर गया जिसकी चीक पुकार सुनकर माबाब बेचैन हो गए तभी पडोस के लोगों ने डायल 112 पुलीस सहित स्थानिया पुलीस को सूचना दे दी ततपश्चात पुलीस द्वारा रेस्क्यू ऑपरेशन और जेसीबी की मदद से एक घंटे की करी मशक्तत के बाद तीन वर्शिय बच्चे भोला को गड़े से सकुषन निकाल दिया ग और उसमें गिर गया पुलीस ने कड़ी मशक्तत के बाद हमारे बेटे भोला को सकुषन निकाल लिया है फिलहाल बच्चे को सुमेरपुर सामुदाइक स्वास्ति केंद्र में भरती कराया है जहां डॉक्टर शशांक सिंग ने बताया कि बच्चा बिलकुल ठीक है लेकिन फिर भी 24 घंटे के लिए अब्जर्वेशन में रखा गया है जान फूर नमर गारा है क्या हुआ था अच्छ यह हुए थी कि साम कालो मगकान बंट रहा था उसमें फिलर कर रहा है फिलर कि बार फिलर हो गया जी से भीचादिए इसके बात आया हमारा बच्चा खेलता रहा हुए बहुते के तो गिर गया फिलर में कर को सब्सक्राइब्सदार्으니까 के डलें उसमें किल गया बच्च आए बच्छ से इंसान का और बच्च यह है